Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो बीएसटी की बात कर रहे हैं हम, क्लास ट्वेल्थ और चैप्टर फोर चल रहा है। आज हमारा पार्ट टू है, आज करेंगे हम planning का पार्ट टू। तो चैप्टर का नाम क्या है? planning. planning की मैंने आपको बताया था, planning and thinking in advance, what to do, how to do, when to do and where has to be done. ठीक है, इस तरह की चीज़ें क्या कहलाती हैं? planning कहलाती हैं। तो आज हम करेंगे planning की प्रोसेस। planning की प्रोसेस क्या होती है? planning की प्रोसेस में सबसे पहला, पहली बात तो यह है planning, planning की कितनी सात स्टेप्स होती हैं। देखो one two three four five six seven, seven steps में आपकी planning क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। जब हम इसे डिटेल में पढ़ लेंगे इसके बाद में मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिससे आप क्या कर सकते हैं, इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं और अपनी planning की जितनी भी प्रोसेस हैं सात स्टेप्स को बिल्कुल आप एक सेकंड में, एक मिनट में क्या कर सकते हैं, इसे लिख सकते हैं। ठीक, तो सबसे पहला स्टेप है वो है सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स। हमें क्या करना है बेटा, एक ऑब्जेक्टिव सेट करना है, एक ऑब्जेक्टिव और गोल हमें क्या करना है, सेट करना है, which specify what the organisation wants to achieve, जो हमें ये बता सके कि जो ऑर्गेनाइजेशन है या फर्म है या बिजनेस है ये अचीव क्या करना चाह रहा है, क्या किस डायरेक्शन में जाना चाह रहा है। हमें सबसे पहले तो एक ऑब्जेक्टिव क्या करना है, अपना सेट करना है। इसके बाद में सेकेंड ऑब्जेक्शन आता है हमारा, सेकंड ऑप्शन है डेवलपिंग प्रोमिसेस। हमें क्या करना है, डेवलप करना है क्या इस चीज़ का, प्रोमिसेस का। अब क्या इसका मतलब है, it means assumptions about the future. अब हमें डेवलपिंग प्रोमिसेस करने मतलब अपने फ्यूचर में जो हमने ये ऑब्जेक्टिव्स सेट किए हैं, इससे जो भी रुकावटें फ्यूचर में आएंगी वो सारे के सारे हमें अजम्पशन लगा लेने हैं। अजम्पशंस लगा करके हमें ये पता करना है कि क्या चीज़ हमारी इस चीज़ में बिजनेस में रुकावट बन सकती है। फिर which are considered to be the base material upon which plans are to be done. अब इसके बाद में हमने क्या कर लिया, प्रीमिसेस बना लिए कि ये चीज़ें हमारे लिए फ्यूचर में क्या कर सकती हैं, रुकावट बन सकती हैं। लेकिन इन चीज़ों के ऊपर कुछ चीज़ें ऐसी भी तो होंगी जो पॉजिटिव होंगी। अब हम अगर एक गोल सेट कर रहे हैं, इसके बाद में हमें क्या करना है, अपनी पॉजिटिव चीज़ों को आगे लेकर के चलना है, उसमें एक बेस बनाना है कि हमें इसके ऊपर काम करेंगे और अब इसी के ऊपर क्या करते हैं, हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को चलाते हैं। तो ये हमारा दे रखा है क्या चीज़, developing premises. It means assumptions about the future. Future को सोचते हुए हमें कुछ अजम कर लेते हैं, अज्यूम कर लेते हैं। उसके बाद में which are considered to be the base material, उसके बाद में जो वो अजम्पशंस होते हैं वही हमारे बेस मटेरियल बन जाते हैं, जिसके ऊपर हम अपने प्लान्स को ड्रॉन करने लगते हैं, बनाने लगते हैं। ठीक है, इसके बाद में identifying alternate course of action. Identifying alternate course of action, what it means, once objectives are set and assumptions are made. जैसे हम एक सेट अपना सेट कर लेते हैं ऑब्जेक्टिव और हम अपने डेवलपिंग प्रीमिसेस से अजम्पशंस को बना लेते हैं, उसके बाद then the next step is to be deter-, determine alternate course of action which may be used to achieve the set objectives. अब हमने जब यहाँ पर डेवलपिंग प्रीमिसेस कराए, इसके बाद में identify alternate course of action में क्या करना है, हमें बहुत तरह के ऑल्टरनेट कोर्स ऑफ एक्शन ले लेने हैं। बहुत सारी तरह की चीज़ें होंगी हमारे पास जो हम क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। लेकिन हमें क्या करना है, एक सबसे बेस्ट प्लान, यहाँ से सबसे बेस्ट प्लान क्या करना है, ड्रॉन करना है। ठीक, इसके बाद में evaluating alternate course of action, the positive and negative of each alternate are evaluated. यहाँ पर हमने क्या कर लिया, अपने जितने भी ऑल्टरनेट थे सबको ड्रॉन कर लिया ऐसे करके कि हम इस रास्ते जाएंगे तो ये करेंगे, इस पर हम ये करेंगे, इस पर हम ये कर लेंगे काम, ठीक है। इसके बाद में हमें उसमें से इवेल्युएट करना है, उसमें से भी छांटना है, इवेल्युएट करना है, उसमें से भी छांटना है, ठीक है। छांटेंगे कैसे कि the positive and negative of each alternate are evaluated. हर एक ऑल्टरनेट का हम नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट को क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। जिसके पॉजिटिव पॉइंट्स ज़्यादा होंगे उसे हम क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। समझ में आई बात। यहाँ पर ऑल्टरनेट बनाएंगे, इसके बाद में पॉजिटिव और नेगेटिव उसके इफेक्ट्स देखेंगे, जिसके पॉजिटिव इफेक्ट्स ज़्यादा होते हैं उसमें से हम एक सेलेक्ट कर लेंगे अपना ऑल्टरनेट। अब इसके बाद में सेलेक्टिंग द बेस्ट ऑल्टरनेट, इसमें से हमने क्या कर लिया, the best plan has to be adopted and implemented. जो सबसे बेस्ट प्लान था यहाँ पर उसे हमने सेलेक्ट कर लिया, उसी को अपना बेस बना लिया, अब उसी के ऊपर हम काम करेंगे। जो क्या दिखा रहा है, which is the most feasible, profitable and with the least negative consequences. मतलब हमारे आगे बढ़ने की, प्रॉफिट होने की, इसमें बहुत ज़्यादा ही क्या है, प्रॉफिट है इसमें आगे फ्यूचर में, लेकिन इसमें लीस्ट नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं, मतलब इसमें जो आगे चल के हमें लॉस होगा वो कम है। ये हमारे अजम्पशंस कह रहे हैं, जो हमने ऑल्टरनेट प्लान्स बनाए उनके बेस पर हमें ये पता चला कि जो हम ये सेलेक्ट कर रहे हैं इस प्लान को, इसमें प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं और कॉन्सिक्वेंसेस होने के का-, वो जो चांसेस हैं वो हमारे कम हैं। अब जब हमने एक बार सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद में आता है इम्प्लीमेंट। इम्प्लीमेंट का मतलब होता है उस चीज़ को लागू कर देना। Implement the plan, implement the plan is concerned with putting the plan into action. जो प्लान हमने सेलेक्ट किया है उसको अब एक्शन में ले आओ, मतलब उस पर काम करना अब स्टार्ट कर दो। The plan into action that is doing what is required. अब करो जो करना है, मतलब जो हमने प्लान करा था, अब, अब अपने सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स पर लग जाओ। हमने जो ऑब्जेक्टिव सेट करा था ना, अब उस पर लग जाओ। अब, अब हमने सेलेक्ट कर लिया अपना प्लान, अब उस प्लान के तहत क्या करो, इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर दो। अब अपने सेट ऑब्जेक्टिव जो सेट करे थे उसकी तरफ बढ़ो, अपने गोल्स को अचीव करो। इसका मतलब है इंप्लीमेंटिंग द प्लान। जो हमने ऑल्टरनेट सेलेक्ट करा था अब उस पर काम करना स्टार्ट कर दो। जो भी ज़रूरत है, जितने भी आपको लेबर चाहिए, जितनी भी आपको मशीनरी चाहिए, जितनी भी आपको परचेज करनी है, सेल करनी है, जो चीज़ करनी है यहाँ पर करना स्टार्ट कर दो। बस काम करो और अपने गोल्स को अचीव करो। Then follow up action. Follow up action का मतलब होता है it means to see whether plans are being implemented. अब इसका काम होता है कि ये देखना कि जो हमने प्लान बनाए थे वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, काम हो रहा है, मतलब जो प्लान हमने सेलेक्ट करा था उसके ऊपर काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। And after that and activities are being perform according to the plans. इसका मतलब अब ये देखो कि हमने जो काम तो कर रहे हैं हम, क्या हम काम वैसे कर रहे हैं जैसे कि हमने क्या करा था, प्लान करा था।
प्लान के अकॉर्डिंग ही काम होना चाहिए। अगर प्लान के अकॉर्डिंग काम नहीं होगा तो जो हमने गोल्स यहाँ पर सेट किए थे, ऑब्जेक्टिव्स जो सेट किए थे, वो अचीव नहीं हो पाएंगे। तो ये है क्या चीज़ आपकी planning की प्रोसेस। planning की प्रोसेस सात स्टेप्स में चलती है। Setting objectives, developing premises, identifying alternate course of action, evaluating alternate course and selecting an alternate, then implementing the plan, follow up action. ये सात स्टेप्स होती हैं। अब आते हैं बात इसकी शॉर्ट ट्रिक पर। शॉर्ट ट्रिक क्या है, देखो सबसे पहले एस को अलग लिख लो, फिर देखो die, D I E die, आपने वर्ड सुना होगा डाई, है ना, I, I will die, I will die, he will die, you will die, ये वाला word die, D I E die. S I F, सिफ तो, सिप तो सुना होगा, एस आई पी, सिप मारना, चाय पीना, ठीक है। तो यहाँ पर एफ कर देना सिफ। देखो यहाँ पर हो जाएगा selecting objectives, then developing premises, then identifying alternate, ठीक है, इवेल्युएटिंग, आफ्टर that selecting, फिर implementing, after that follow up. ये सात स्टेप्स हैं, एस डाई सिफ। इन सात स्टेप्स में आपकी क्या हो जाएगी, पूरी की पूरी planning की प्रोसेस, कंट्रोल planning की प्रोसेस क्या हो जाएगी, कवर हो जाएगी ये सात स्टेप्स में। I hope आपको, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।